जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही अच्छे सुनहरे टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है परमाणु और अणु। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है हर उस बच्चे के लिए जो किसी भी क्लास में हो या किसी भी कंपटीशन में बैठा हो, उसके लिए परमाणु और अणु समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन हो जाता है। तो शुरू करते हैं, परमाणु और अणु क्या होता है। देखो बच्चे, परमाणु यानी एटम्स क्या होता है, इसके बारे में हम लोग पूरी डिटेल में समझने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए पूरी बातें में क्या लिखा है मैंने। हजारों वर्षों पूर्व भारतीय महर्षि कणाद ने सबसे पहले यह बताया था कि यदि हम पदार्थ को विभाजित करते जाएं तो हमें छोटे-छोटे कण प्राप्त होंगे और एक स्थिति ऐसी आएगी जब इसे और विभाजित नहीं किया जा सकेगा। इस प्रकार उन्होंने सूक्ष्म कणों की अवधारणा दी जिन्हें परमाणु नाम दिया गया। यानी यह बात देख सकते हैं, यह महर्षि कणाद हैं, इनका चित्र मैं आपको दिखा दे रहा हूं जिससे काफ़ी बातें स्पष्ट हो जाएंगी। तो ये आप देख सकते हैं, यह महर्षि कणाद हैं जो भारतीय वैज्ञानिक थे। इन्होंने परमाणु के बारे में बहुत ही अच्छा ओपिनियन अपना दिया है। देखते हैं और क्या बातें इन्होंने अपने बारे में बताई है परमाणु के लिए। तो देखिए, इसी प्रकार ग्रीक दार्शनिक जो हैं डेमोक्रिटस के भी यही विचार थे। उन्होंने पदार्थों के सूक्ष्म अविभाज्य कण को परमाणु नाम दिया, यानी एटम नाम दे दिया था, ठीक है, यानी इन्होंने ही नाम दिया था। अब बात आती है कि एटम यानी परमाणु नाम दिया किसने, तो आप याद कर लीजिएगा डेमोक्रिटस। डेमोक्रिटस ने क्या दिया था, परमाणु नाम दिया था सूक्ष्म, क्योंकि अविभाज्य कण उन्होंने ये बातें बता दी थी, ठीक है। आगे हम बातें और समझेंगे कि प्रत्येक पदार्थ बहुत छोटे कणों से मिलकर बना होता है जिसे परमाणु कहते हैं। एक ही तत्व के सभी परमाणु आकार, भार तथा अन्य गुणों में समानता होती है, किंतु दूसरे तत्वों में परमाणुओं में भिन्नता होती है। यह तात्पर्य मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बहुत अच्छे से दे दूंगा जिससे आप अच्छे से समझ सकते हैं। इस प्रकार पदार्थ परमाणुओं से मिलकर बना होता है। परमाणु पदार्थ का मूलभूत इकाई है। अगर जो आप देखना चाहते हैं एटम्स के बारे में, तो यहाँ देखिएगा, ए का अर्थ लिखा है कैन नॉट, टर्म्स का अर्थ है कट, यानी एटम्स को मैंने यहाँ आपको अच्छे से दे दिया कैन नॉट कट, यानी अनकटेबल, जिसको हम काट नहीं सकते, विभाजित नहीं कर सकते। देखिए मैंने इसको एकदम अच्छे तरीके से लिखा है आपके लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेक्शन है, इसको आप लोग अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। बच्चे अब समझने की कोशिश हम लोग करते हैं, क्या सभी पदार्थों के परमाणु एक समान होते हैं? इसे जानने के लिए आइए एक सरल उपयोग करते हैं। तो अभी आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, तांबे के तार के कुछ छोटे टुकड़े और लोहे की कुछ कीलें लेकर के उनके पास एक छड़ चुंबक लाए हैं। तो आप देखेंगे कि लोहे की कील को चुंबक अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, किंतु तांबे की कील को अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाता है। इसका तात्पर्य यह है कि अलग-अलग पदार्थ में अलग-अलग प्रकार के परमाणु होते हैं। जब समान प्रकार के कई परमाणु आपस में मिलते हैं तो एक शुद्ध पदार्थ प्राप्त होता है जिसे तत्व कहा जाता है। तो आप इसमें तत्व की भी डिफिनीशन अच्छे से देख पा रहे हैं कि तत्व किसे कहते हैं। तो देख सकते हैं एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने पदार्थ को तत्व कहा जाता है। जैसे कि चांदी जिसका प्रतीक Ag होता है, सोना जिसका प्रतीक Au होता है, लोहा जिसका प्रतीक Fe होता है। अभी बात करें अभी तक के तत्वों के बारे में तो देखिएगा अब तक 115 नहीं बच्चे 118 प्लस तत्वों की खोज हो चुकी है, जिसमें से बानवे तत्व जो है वो प्राकृतिक हैं, बाकी सभी कृत्रिम रूप से बनाए गए हैं। इसके बारे में आपने अच्छे से समझा। आई होप अब आप परमाणु के बारे में अच्छे से समझ चुके हैं। आइए समझने की कोशिश करते हैं अणु क्या है। तो बच्चे अणु के बारे में यानी Molecules के बारे में हम लोग देखते हैं। तो देखिएगा अब हम ये जान चुके हैं कि परमाणु क्या है, लेकिन एक विशेष बात जानना भी जरूरी आवश्यक है कि पदार्थ में परमाणु स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाए जाते। पदार्थ में केवल अणु स्वतंत्र अवस्था में उपस्थित रहता है। दो या दो से अधिक परमाणु आपस में मिलकर अणु का निर्माण करते हैं। देखिए इसका डिफिनीशन अच्छे से समझने की यहाँ कोशिश करते हैं। देखिए अणु क्या है? अणु एक या अधिक परमाणु का समूह है जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है। जैसे आप देख सकते हैं H2, H2 भी एक अणु है। किसका अणु है? हाइड्रोजन का एक अणु है H2। ऐसे ही बात करें HCl, जो अणु किसका है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का एक अणु है। दो दो विशेषताएं हमने आपको बता दी इसमें। अब आगे समझने की कोशिश करेंगे, देखते हैं अणुओं के प्रकार। अणु दो प्रकार के होते हैं। पहला तो है सामान्य तत्वों से, ये समान प्रकार के परमाणु से मिलकर बने होते हैं, जैसे हाइड्रोजन का अणु, ठीक है, ऑक्सीजन का अणु, ये दोनों आपस में समानता से मिलकर बने होते हैं। जैसे हाइड्रोजन का एक परमाणु, हाइड्रोजन का एक परमाणु, दोनों मिलकर के बनाए हैं हाइड्रोजन के दो अणु, ठीक है, H2 बना है। यहाँ आप देख सकते हैं इस इक्वेशन से। अगर जो आप ऑक्सीजन को देखना चाहते हैं तो ऑक्सीजन का एक परमाणु और ऑक्सीजन का एक परमाणु दोनों मिलकर के बनाएंगे क्या? HO2, जिसे बोलेंगे क्या? ऑक्सीजन का अणु, ठीक है। तो ये बात आप समझ चुके हैं। आगे समझेंगे कि क्या असमान तत्वों में क्या विशेषताएं देखने को मिलेंगी। तो असमान तत्वों में क्या विशेषताएं हैं? देखिए ये असमान तत्वों के परमाणुओं से मिलकर बनते हैं। जैसे हम एक हाइड्रो हाइड्रोजन का एक परमाणु, एक क्लोरीन का परमाणु मिलकर के हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाता है, का एक अणु बनता है, जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा मैं ऊपर कर रहा हूँ, आप अच्छे से इस बात को समझने की कोशिश कीजिए।
हाइड्रोजन का एक परमाणु, क्लोरीन का एक परमाणु मिलकर के हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना है, जिसमें आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन का एक अणु और क्लोरीन का एक अणु आपस में मिलकर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाए हैं। इस प्रकार जल का अणु भी इसी तरह से रिएक्शन करता है, जिसमें हाइड्रोजन के दो परमाणु और ऑक्सीजन के एक परमाणु आपस में मिलकर जल के एक अणु का निर्माण करते हैं। तो यह बात भी आप अच्छे से समझ चुके हैं। अब आगे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि यौगिक के जो अणु होते हैं उनमें कुछ क्या होती हैं, उदाहरण होते हैं। जैसे एन एच थ्री जो है अमोनियम का अणु है, मीथेन जो है ये क्या है, मीथेन सी एच फोर का अणु है। उपरोक्त उदाहरण में आपको एक बात तो देखने को मिली होंगी, कुछ अणु दो परमाणुओं से मिलकर बने थे, कुछ अणु तीन परमाणुओं से मिलकर बने थे। ठीक है, इस तरीके से हम आगे देखने की कोशिश करेंगे कि इस प्रकार जिस अणु में जिस अणु में केवल एक परमाणु होता है उसे एक परमाणुक अणु कहा जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं H E helium, N E neon, ये सभी क्या है, परमाणविक अणु हैं, परमाणविक अणु हैं। समझ में आ रही बात। दूसरा देखिएगा, दो परमाणु वाले अणु द्विपरमाणुक अणु कहते हैं, जैसे कि N two nitrogen, N A C L में सोडियम क्लोराइड या साधारण नमक, यह भी आपको द्विपरमाणु देखने को मिल रहा है। आगे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि तीन परमाणु वाले त्रि अणु त्रिपरमाणुक अणु कहलाते हैं, जैसे H two O. H two O में आप तीन परमाणु देख रहे होंगे, हाइड्रोजन के दो, ऑक्सीजन के एक परमाणु। ठीक है, तो एच टू ओ आपको देखने को मिलेगा। इस प्रकार अमोनिया का अणु एन एच थ्री चतुर्थ परमाणुक होता है, जैसे कि हाइड्रोजन तीन और नाइट्रोजन एक, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। यह चतुर्थ परमाणुक होता है क्योंकि इसमें एक नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का एक परमाणु देखने को मिलता है। कुल चार परमाणु यहाँ पर मिलते हैं एन एच थ्री में। ठीक है, तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये वीडियो कैसा लगा अपना ओपिनियन कमेंट में जरूर लिखकर बताइएगा, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा जिससे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। धन्यवाद।